कि वके मुख से सुनके वचनिये तुम सब का होगा मन् cooking सुर असुरूद्वार बिद्विना वह होई सागर-मन्तन सागर-मन्तन जागर-मन्तन सागर-मन्तन सबसे पहले कालकूट विश धुम्र रूप में निकला जिसके भैलते ही सुर असरों संग मानव मन विचला शणभर में ही तीन लोक में मच गया हाथा शिव शंकर तब हुए परस्तुत सुन के करण पुकार देवी सती यह विशिश श्रिष्टी का नाश कर देगा उसे सर्वनाश से बचाने के लिए हमें इस विश का पान करना पड़ेगा फिर शिव के संकेत सिनब में कुंब हुआई कूत्पन उसमें समाया तरल रूप में विशों के परिवलतर विश पी के उसे कंठ में रोखा धीरे से मसकाए जग कर ल्यान हुआ शिव शंकर दील कंठ कहलाए तीन खंठ कहलाए आपिन गंड कहलाए आपिन गंड कहलाए आपिन गंड कहलाए रगत हुई तब कमल आसना विष्नु निकत भुआई पतीमान लक्षमी ने उनको बरमाला पहनाई विश्म की आश्री लक्ष्मी ने तब धन्वाई भव बरसा उनके घर्षन कर्मन ही मन जन्मानस हर शाया जन्मानस हर शाया